राधे राधे, स्वागत है आपका मेरे channel Pinky craft and creation में। तो गाइस मैंने ये पुरानी चादर ले ली है यहाँ पे और ये साइड में इनमें इस तरह से जॉइंट होते हैं, इन्हें हम खोल देंगे। यहाँ पे कुछ डिज़ाइन में होती हैं ये चादरें, तो साइड से मैं निकाल दूँगी इसको, कट कर दूँगी यहाँ से। तो ये हमारा बीच का फैब्रिक आ गया है। अब इससे हम एक फोल्ड करेंगे, इसकी चौड़ाई बारह इंच रखेंगे, एक फोल्ड और करेंगे। तो यहाँ पे हमारी कपड़े की चार तह हो गई हैं। तो इस कोने से लेके यहाँ से हमें दस इंच पे निशान लगाना है, कॉर्नर से रखते हुए। तो दस इंच पे पूरी गोलाई में इस तरह से निशान लगा लूँगी और इसको मिला देंगे और कट कर लेंगे। तो ये हमारा यहाँ पे सर्कल बन के आ जाएगा एक। ये देखिए एकदम गोल सर्कल आ गया है। अब इसकी हम गोलाई नापेंगे। तो यहाँ पे एक निशान लगा लेंगे पहले इस तरह से, और अंदर की तरफ आधा इंच रखते हुए पूरे निशान लगाते हुए इसकी लंबाई ले लेंगे गोलाई की। ये देखिए आधा इंच अंदर की तरफ, ये क्योंकि आधा इंच हमारा सिलाई में जाएगा। तो इस तरह से नापेंगे तो हमारा जो कपड़ा हम लेंगे वो बिल्कुल परफेक्ट बैठेगा। यहाँ पे साठ और साढ़े तीन इंच, तो ये हमारी साठ प्लस साढ़े तीन इंच, तो हमारी टोटल जो राउंड की चौड़ाई है वो तिरसठ पॉइंट फाइव इंच आया है यहाँ पे। तो इस तरह से निशान लगा लेंगे। अब हम इसके लिए लंबाई के लिए कपड़ा कट करेंगे। आपको जितना लंबा ऑर्गेनाइज़र बनाना है अपना उतनी लंबाई लें। मैंने यहाँ पे तेईस इंच ली है और चौड़ाई हमने जो राउंड गोलाई का लिया था उतनी ही रखनी है। तो इस तरह से कपड़े को अब यहाँ पे ऐसे रखेंगे और कपड़े को इस तरह से अटैच कर देंगे पहले दोनों को। सीधा वाला पार्ट मैंने अंदर रखा है दोनों का और ऊपर नीचे उल्टी साइड है। तो इस तरह से मैंने ये पूरा राउंड कर लिया है। अब साइड में भी हम यहाँ पे पिन लगा देंगे। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट हमारा जो नाप था वो बैठा है यहाँ पे। और अब इसको सिल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सिलाई लगा दी है। अब इसे सीधा करेंगे। सीधा करने के बाद ऊपर के लिए कपड़ा हम कट करेंगे।
इसके लिए ये हमने साइड से जो कपड़ा निकाला था उसी का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे ग्यारह इंच पे निशान लगाऊँगी मैं, एक इंच ऊपर छोड़ेंगे नेफा के लिए, जो मोड़ेंगे दस इंच पे लगाएँगे तो एक इंच ऊपर छोड़ेंगे तो हमारा ये ग्यारह इंच हो जाएगा। तो ग्यारह इंच पे हम निशान लगा लेंगे। यहाँ से इस तरह से कट करके इसे कट कर लेंगे। ये देखिए मैंने इसको इस तरह से अलग कर दिया है। इस तरह से एकदम हमारा सीधा पट्टी निकलती है सीधी सीधी। और यहाँ से एक एक इंच मोड़ते हुए सिलाई लगा लूँगी मैं नेफा की तरह। इसमें हम नाड़ा डालेंगे, जैसे पेटीकोट में नाड़ा डालते हैं उसी तरह से नेफा बना लेना है। और अब हम क्या करेंगे, इस तरह से रखेंगे और इसमें पिन लगा लेंगे। सीधा वाला पार्ट अंदर की तरफ रखेंगे और उल्टा साइड में रखेंगे हम दोनों के। ये मैंने पिन लगा ली है और इन्हीं पिनों पे हम सिलाई लगा देंगे। ये सिलाई लगा दी है मैंने। अब यहाँ से ये वाला पार्ट हमारा थोड़ा लंबा है तो इसे हम कट कर देंगे यहाँ से इस तरह से नापते हुए। ये देखिए मैंने यहाँ पे सिलाई लगा दी है। अब हम यहाँ पे इसमें ये डोरी डाल देंगे। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे हिस्सा ये खुला रखा। और अब मैं इसमें कपड़े भी रख के दिखाऊंगी आपको। बहुत सारा स्पेस है इसमें गाइस। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और अपनी फ्रेंड, क्लोज फ्रेंड के पास शेयर करें। अगर मेरे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस करते हैं जिससे मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो ये देखिए ये मेरा कंबल है, ये मैं रखूँगी इसको। ये मोटा वाला कंबल है, ये देखिए बहुत भारी कंबल है। इसको पहले सेट कर लेंगे अच्छे से इस तरह से फोल्ड करके, और ऐसे फोल्ड करूँगी मैं इसको रोल करके।
तो इस तरह से फोल्ड करने से क्या होता है, ये स्पेस कम लेते हैं। तो इस तरह से फोल्ड करके इसे पहले बाँध दूँगी। ये देखिए बेल्ट है, ये दो बेल्ट, तो इनका यूज करूँगी मैं इसे बांधने के लिए। यहाँ पे ऐसे इसे लॉक कर लूँगी पहले तो। अगर आप ऑर्गेनाइजर नहीं बनाना चाहें तो आप ऐसे भी रख सकते हैं इसे किसी कवर्ड वगैरह में, ऐसे बांध के बेल्ट से। मैंने पहले ऐसे ही रख रखा था, पर इस बार मैंने बना लिया। और उसको भी बनाना बहुत ही आसान है गाइस, बहुत सिंपल तरीके से बन जाता है। ये देखिए इस तरह से हम इसे बंद कर देंगे और ये लॉक हो जाता है। अब ये खुलेगा नहीं, कैसे भी रख लो इसे। अब मैं रख के भी दिखाती हूँ आपको। ये देखिए बहुत सारा स्पेस है, ये बहुत लूज आ रहा था तो मैंने इसमें एक और रजाई का कवर था वो इसके ऊपर लपेटा है, तब रखा है फिर मैंने बाद में। ये देखिए बहुत लूज आ रहा है। ये देखिए मैंने ये वाला रजाई का कवर था, इसे इस तरह से आप रख सकते हैं। ये देखिए गरम चादर है ये, और ये एक छोटा blenket और है बच्चों का। तो इतने सारे कपड़े इसमें आ गए हैं, बहुत ही स्पेस है इसमें। तो आपको वीडियो कैसा लगा, अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। ये देखिए बहुत ही प्यारा सा बनके तैयार हो गया ये, नीचे से इस तरह से है ये। ये देखिए इस तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।